न्यूट्रिएंट्स यानी पोषक तत्व। जैसे मैंने बताया कि एक होता है आहार, भोजन जो हम करते हैं, उसको हम क्या कहते हैं? Food. जो हम खाते हैं उसको हम क्या कहते हैं? Food. और फिर अगर Food जो हमारा भोजन है उससे पर्याप्त मात्रा में वो पोषक तत्व नहीं मिल रहे हैं, या भोजन हमारा कोई एक वक्त का खाना छूट रहा है और उसके बजाय हम कोई दूसरी चीज़ रेडीमेड लेते हैं और वो कंसनट्रेटेड फॉर्म में होती है, तो हम उसको क्या कहते हैं? Food supplement. और अगर हम body building point of view से वो न्यूट्रिएंट्स लेना चाहते हैं जो कि bodybuilding के लिए ज़रूरी है, तो हम क्या क्या करेंगे? Nutritious Food लेंगे, यानी पोषक आहार लेंगे। और पोषक आहार के साथ साथ Sports Nutrition, यानी जो विशेष रूप से हमारी फिजिक को ध्यान में रख करके तैयार किया गया जो Food सप्लीमेंट है उसको लेंगे। तो क्या क्या हुआ? Food, food supplement, nutritious food और Sports Nutrition. ठीक है। तो ये जो nutrition शब्द आ रहा है, न्यूट्रिएंट्स हम बोल रहे हैं या पोषक तत्व बोल रहे हैं, पोषक आहार बोल रहे हैं, ये पोषण किससे आता है? ये पोषण आता है पोषक तत्वों से, न्यूट्रिएंट्स से। न्यूट्रिएंट्स जिस खाद्य पदार्थ में अच्छी मात्रा में, संतुलित मात्रा में होंगे उसको हम Nutritious Food कहेंगे या nutrition कहेंगे। अगर वो Food सप्लीमेंट है तो nutrition, Sports Nutrition कहेंगे। और अगर थाली में जो भोजन आया हुआ है, जो पका करके हमारे पास आया है, उसको उसको Nutritious Food कहेंगे। ठीक है, संतुलित आहार, पोषक आहार ये कहेंगे। तो ये पोषकता हमारे भोजन में किन चीज़ों से आती है, ये पोषण हमारे शरीर को किन चीज़ों से मिलता है, उसको हिंदी में पोषक तत्व कहा जाता है और इंग्लिश में न्यूट्रिएंट्स कहा जाता है। वो न्यूट्रिएंट्स क्या हैं? न्यूट्रिएंट्स के मोटे मोटे तौर पर दो वर्गीकरण हैं। एक है macronutrients, दूसरा है माइक्रोन्यूट्रिएंट्स। जो macronutrients हैं वो हमें ज़्यादा मात्रा में लेने की आवश्यकता होती है और उनमें से अधिकांश पोषक तत्वों में कैलोरी होती है। ऊर्जा को मापने का एक, ऊर्जा को मापने की एक इकाई है जिसको हम कैलोरी बोलते हैं या किलो कैलोरी बोलते हैं, के सी ए एल बोलते हैं। तो उनमें कैलोरी होती है। और दूसरा वर्ग है माइक्रोन्यूट्रिएंट्स, वो है जिनमें कि कैलोरी नहीं होती है, पर वो उन उन पोषक तत्वों की हमारे शरीर को उतनी ही अनिवार्य आवश्यकता है जितने की कैलोरी देने वाले पोषक तत्वों की। तो जो कैलोरी देने वाले पोषक तत्व है उनको macronutrients बोला जाता है, और जो कैलोरी नहीं देते हैं पर जीवन के लिए आवश्यक है उनको माइक्रोन्यूट्रिएंट्स बोला जाता है। जिनको macronutrients बोला जाता है उनमें चार चीज़ें हैं।